जोहार सब लोगों को। अभी झारखंड सरकार ने और जेएसएससी ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया है jharkhand PGT एग्जामिनेशन के लिए, और ये डिक्लेयर कर दिया है, एक ये संभावित तिथि जारी कर दी गई है कि 21 दिसंबर से परीक्षा हो सकती है। तो बहुत सारे लोगों के मन में सवाल उठ रहा है कि क्या ये परीक्षा 21 दिसंबर से हो पाएगी या उससे आगे जाएगी। तो इन संभावनाओं को अभी नकारते हुए आप ये तय मानिए कि जब डेडलाइन सरकार की तरफ से दे दिया गया है 21 दिसंबर, वैसे उम्मीद है कि बढ़ भी सकता है, लेकिन अगर 21 दिसंबर डेडलाइन दे दिया गया है तो हम लोग 21 दिसंबर मान के और अपनी तैयारी मजबूत करेंगे। बहुत सारे लोगों का कमेंट आता है यूट्यूब के ऊपर कि कौन सा बुक खरीदना चाहिए। जितने हमारे ऑनलाइन स्टूडेंट्स हैं वो सारे पूछते हैं कि कौन सा बुक खरीदें, ऑब्जेक्टिव के लिए कौन सा बुक खरीदें, टैक्स के लिए कौन सा बुक खरीदें। तो ऑब्जेक्टिव के लिए पूरे ज-, अ, झारखंड के अंदर जो PGT का सिलेबस जारी किया गया है वो PGT का सिलेबस यूनिक है। थोड़ा झारखंड सरकार हम लोगों के ऊपर ज़्यादा मेहरबानी बन-, दी है कि हम लोगों का सिलेबस ऐसा डिज़ाइन करके रखी है कि आप समझ ही नहीं सकते। बिहार PGT आसान है, यूपी PGT आसान है, हरियाणा PGT आसान है, पंजाब में PGT आसान है, यानी कहीं भी PGT का एग्ज़ाम आप निकाल लीजिएगा PGT का। jharkhand PGT का एग्ज़ाम निकालने के लिए आपको थोड़ा ज़्यादा पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि पता नहीं झारखंड सरकार की जो शिक्षा व्यवस्था है उसके कारण लगता है झारखंड सरकार को कि हमारे यहाँ के जो पोस्ट ग्रेजुएट ट्रेंड टीचर आएंगे, PGT टीचर आएंगे, उनके अंदर ये इतनी क्वालि-, क्वालिटी होनी चाहिए कि ये जो झारखंड के जर्जर स्कूल्स है उनका स्थिति बहुत बेहतर, बेहतर कर देंगे। इसलिए सिलेबस पता नहीं कहाँ से उठा के बना देते हैं ये लोग, कॉपी करके पेस्ट कर देते हैं, कुछ नहीं, कोई रिलेवेंट नहीं है सिलेबस का। फिर भी जो हम लोगों को मिला है उसी को लेके आगे बढ़ना है और उसी की तैयारी करके अपने आप को अच्छा बना के जाना है ताकि परीक्षा अच्छे से जाएगी। मार्केट में किसी तरह का books इसके लिए अवेलेबल नहीं है, किसी तरह का books इसके लिए अवेलेबल नहीं है jharkhand PGT के लिए। आपको जो books मिल रहे हैं, जो दिखाई दे रहे हैं jharkhand PGT का, ये जस्ट लाइक वैसे ही है कि सब्जी अगर पुरानी हो उसके ऊपर धनिया पत्ता डाल के फिर से प्रेजेंट कर दिया गया। यानी ये पता चला PGT का सिलेबस जो है, PGT का जो गेस पेपर है, जो ऑब्जेक्टिव सेट है, जो मॉडल क्वेश्चन पेपर आता है या ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पेपर का सेट्स आता है, वो बिहार PGT, UP PGT का सेट रहता है। और वही ऊपर में पब्लिकेशन वाले को पता भी नहीं चलता है कि वो कहाँ का है, उसको लगता है सारे जगह का PGT तो एक ही जैसा है, ऊपर से मारता है jharkhand PGT और भेज देता है, और हम लोग धड़ल्ले से उसको ख़रीद रहे हैं और पता चला सिलेबस मैच ही नहीं कर रहा है। तो सबसे पहले तो आप अगर बुक खरीदते हैं तो अपने सिलेबस को मैच कीजिए। हाँ, ये मानना है कि कुछ-कुछ टॉपिक तो उसमें मिल रहे हैं, सारे टॉपिक नहीं मिल रहे ऐसा नहीं, कुछ टॉपिक मिल रहे हैं, तो जो टॉपिक मिल रहे हैं आप उससे वहाँ पढ़ सकते हैं अगर आप खरीद लिए तो, लेकिन अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़िएगा क्योंकि एग्जामिनेशन में आपके सिलेबस से ही क्वेश्चन पूछा जाएगा।
बहुत सारे लोगों का सवाल होता है कौन सा बुक खरीदे, बुक खरीदना सही रहेगा गलत रहेगा। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप जो B.COM में और M.COM में books पढ़ चुके हैं, रीड कर चुके हैं जो सिलेबस के, आप उसी बुक को फॉलो करें, सबसे बेस्ट बुक वही है। क्योंकि ना तो कोई मार्केट में एक साथ कंबाइंड सिलेबस आया है, सिलेबस से रिलेटेड कोई ऑब्जेक्टिव बुक आया है, ना ही किसी एक बुक में इतने सारे कलेक्शन आ सकते हैं। एक छोटा सा गैस पेपर लेके आप सोचेंगे कि हम पूरा सिलेबस कवर कर लें, यह संभव ही नहीं है। इसलिए आप इनकम टैक्स का एस सी मेहरोत्रा का बुक पढ़ सकते हैं, एस बी पी डी पब्लिकेशन का भी इनकम टैक्स का बुक पढ़ सकते हैं, दोनों बुक अच्छी है। आप चाहें तो कॉस्ट अकाउंटिंग के लिए आप एस बी पी डी पब्लिकेशन का या साहित्य भवन पब्लिकेशन का, ये दो पब्लिकेशन के बुक खास करके झारखंड में हम लोग पढ़े हैं, हम लोग उसी बुक से पढ़ के आगे बढ़े हैं। तो एस बी पी डी पब्लिकेशन या साहित्य भवन पब्लिकेशन में से कॉस्ट अकाउंटिंग का बुक आप खरीद लीजिए। अगर आपको लगता है कि ऑडिटिंग का कौन सा बुक है तो यही दोनों पब्लिकेशन का ऑडिटिंग का बुक आपके पास होगा ही, क्योंकि आप ऑडिट पढ़ चुके हैं, कॉस्ट अकाउंटिंग पढ़ चुके हैं, इनकम टैक्स पढ़ चुके हैं, कॉरपोरेट अकाउंटिंग पढ़ चुके हैं, बिजनेस ऑर्गेनाइजेशनल थ्योरी जो हम लोग बोलते हैं वो मास्टर डिग्री में हम लोग पढ़ते थे M.COM में, इंडस्ट्रियल रिलेशन भी M.COM में पढ़ना था। तो लगभग सारा सिलेबस, मनी इन बैंकिंग भी हम लोग M.COM में पढ़ चुके हैं, फाइनेंशियल मार्केट, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन। अगर आप हाल फिलहाल में पढ़े हैं तो नई सी, ये जो सी बी सी एस सिस्टम था उसमें भी B.COM में ये सिलेबस डाले गए हैं। तो ये सारे books हमारे पास अवेलेबल हैं। अगर बुक आपके पास है तो बुक से पढ़िए, नहीं है तो कोशिश कीजिए कि उसका पीडीएफ फॉर्म अगर मिल जाता है कहीं से तो पीडीएफ फॉर्म लेके पढ़िए। लेकिन डिटेल अगर पढ़ना आपको किसी भी चीज़ के चूँकि ये कन्फर्म नहीं है कि इसी टॉपिक से आएगा, वहाँ तो टॉपिक लिख दिया, कहीं से क्वेश्चन दाग देगा। अब आप क्या किए, पतला सा गैस पेपर ले लिए, उसी को रट्टा मार रहे हैं, तो गैस पेपर पढ़ने से और उसको रट्टा मारने से कुछ नहीं होगा। अगर आप डिटेल पढ़ना चाहते हैं तो सारे books पढ़िए, और सारे books पढ़ना बहुत ज़रूरी है। अगर आप books नहीं पढ़ेंगे तो डिटेल में आपको समझ नहीं आएगा। और साथ ही साथ टेस्ट भी लिखिए उस बुक का, ये बहुत ज़रूरी है। अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग आप पढ़ लीजिए, कभी रोकिए मत, क्योंकि ये दोबारा चांस नहीं मिलेगा। और दोबारा जब चांस नहीं मिलेगा तो हम हंड्रेड परसेंट अपने तरफ से कोई कसर नहीं छोड़ेंगे, किसी भी तरह तरीके से कोई कमी नहीं छोड़ेंगे अपनी तैयारी में, ये मान के चलना है। इसलिए ये पहला बात तो आप मान के चलिए कि झारखंड JSSC PGT के लिए किसी तरह का books, खास करके मैं कॉमर्स का शिक्षक हूँ तो कॉमर्स में तो कोई बुक नहीं अवेलेबल है। दूसरा है कि अगर बहुत सारे बच्चे अपनी तैयारी कर रहे हैं, हम लोग चूँकि डिजिटल मोड में, कॉमर्स वर्ल्ड भी डिजिटल मोड में पढ़ क्लास लेता है, हमारे यहाँ भी ऑनलाइन कोर्सेज में पचास से साठ स्टूडेंट अभी पढ़ रहे हैं, और अगर कोई अभी इंटरेस्टेड है पढ़ना पढ़ना चाहते हैं तो उनको कम से कम फी में जोड़ा जाएगा, ताकि एक महीने का जो पीरियड है वो अच्छे से पढ़ सके। उसके लिए मेरे दिए हुए नंबर पर वो कांटेक्ट कर सकते हैं।
उसके लिए करना क्या होगा, प्ले स्टोर में जाकर मेरा एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लेना होगा Commerce World Hazaribagh के नाम से। प्ले स्टोर में Commerce World Hazaribagh के नाम से मेरा एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लेना होगा। और साथ ही साथ जो अगर क्लास नहीं भी करना चाहते हैं, टेस्ट देना चाहते हैं, तो हमारे यहाँ टेस्ट सीरीज स्टार्ट हो रहा है। और हर टेस्ट वो कोई भी व्यक्ति, झारखंड के कोई भी स्टूडेंट अगर कॉमर्स से रिलेटेड है, वो टेस्ट दे सकते हैं। टेस्ट देने के लिए क्या करना चाहिए, अगर ऑनलाइन टेस्ट देना चाहते हैं तो, ऑफलाइन टेस्ट देना चाहते हैं तो हजारीबाग आना पड़ेगा। हजारीबाग में मटवारी पेट्रोल पंप के पास हमारा सेंटर है Commerce World Hazaribagh, और यहाँ पे आके आपको ऑफलाइन टेस्ट देना होगा। ऑफलाइन टेस्ट के लिए पहले से रजिस्ट्रेशन कराने की ज़रूरत है। आप अगर ऑनलाइन टेस्ट देना चाहते हैं तो ऑनलाइन टेस्ट आप मेरे एप्लीकेशन पे दे सकते हैं। एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लेना होगा प्ले स्टोर से, Commerce World Hazaribagh. जैसे इंस्टॉल करेंगे उसमें नंबर मांगेंगे, नंबर आप डाल देंगे। नंबर डालने के बाद ओटीपी आएगा, ओटीपी आप डाल देंगे, एप्लीकेशन एक्टिव हो जाएगा। जब एक्टिव हो जाएगा तो उसके बीच में नीचे होम के बीच में स्टोर सेक्शन आएगा और स्टोर सेक्शन में जाके आप डायरेक्ट परचेज कर सकते हैं अपने टेस्ट को। एक टेस्ट का वहाँ फ़ी रहेगा, वो फ़ी पे करके आप डायरेक्ट टेस्ट में जा सकते हैं। और याद रखना है, एक टेस्ट में 150 क्वेश्चन से कम नहीं होता है, हर टेस्ट में 150 क्वेश्चन, यानी 150 क्वेश्चन का फ़ी वो रहेगा और 150 क्वेश्चन एक बार में आपको देना है टेस्ट में। अभी Commerce World Hazaribagh 150 क्वेश्चन करके पूरे सिलेबस का लगभग 3000 क्वेश्चन का टारगेट हम रखे हुए हैं कि हम 3000 क्वेश्चन का पूरा टेस्ट ले लें और 3000 क्वेश्चन का पूरा आंसर लोगों को दे दें, ताकि झारखंड में सभी लोगों के बीच में कंपटीशन तो हो, ज़बरदस्त हो। इसमें जो परफॉर्म करेगा वो आगे बढ़ेगा, जो परफॉर्म नहीं करेगा वो पीछे रह जाएगा। क्योंकि कंपटीशन अगर ज़बरदस्त होगा तो पढ़ने में भी मज़ा आएगा और पढ़ाने में भी मज़ा आएगा, कंटेंट में भी मज़ा आएगा और एग्ज़ाम देने में मज़ा आएगा। परफॉर्मेंस बेहतर होना चाहिए। इसलिए अगर आप सभी लोग ऑनलाइन टेस्ट में जुड़ना चाहते हैं तो उसके लिए हमारे एप्लीकेशन से जुड़े, हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है, आप हमें फ़ोन कर सकते हैं ऑनलाइन टेस्ट के लिए। साथ ही साथ ऑनलाइन कोर्सेस अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं, जैसे हमारे यहाँ देखिए एक इनकम टैक्स का पीडीएफ आपके पास है, इस तरह के बहुत सारे नोट्स हमारे पास हैं जो पीडीएफ फॉर्म में आपको मिलेंगे। ये सारे नोट्स हमारे एप्लीकेशन पे अवेलेबल हैं। ये सारे नोट्स ये शेयरेबल नहीं है, मैं शेयर नहीं कर सकता किसी को जब तक वो पेमेंट नहीं कर दे। इसलिए ये सारे के सारे नोट्स हमारे एप्लीकेशन पे अवेलेबल हैं। एप्लीकेशन में आप आराम से पढ़ सकते हैं। जैसे आई इनकम टैक्स के बारे में लिखा हुआ है, देखिए ये नोट्स हम आपको स्क्रीन करके दिखा रहे हैं कि नोट्स का क्या क्राइटेरिया है, कैसा नोट्स बना हुआ है। और एक बात सबसे बड़ी बात है कि झारखंड में कहीं कहीं किसी इंस्टीट्यूशन में नोट्स प्रोवाइड भी हो रहा है तो या तो सारा हिंदी मीडियम में हो रहा है या तो सारा इंग्लिश में हो रहा है। हमारे नोट्स दोनों मीडियम में है, एक ही नोट्स में आपका दोनों काम चल जाएगा। आप हिंदी में भी लिख सकते हैं और इंग्लिश में भी देख सकते हैं। ये देखिए आपके पास नोट्स है और इस हिसाब से हम लोग तैयारी करेंगे, ज़बरदस्त तरीके से तैयारी करेंगे। अगर आप अभी भी कहीं भी क्लास ज्वाइन नहीं किए या कहीं ज्वाइन किए आपकी तैयारी अच्छी नहीं हुई है, आप जुड़ सकते हैं। मिनिमम फ़ी में आपको जोड़ा जाएगा। आप अच्छे से एग्ज़ाम लिखिए, आपकी तैयारी अच्छी हो, ये हम चाहते हैं। और आप एक अच्छे शिक्षक बन के निकले ताकि जहाँ भी जाएँ वहाँ शिक्षा का दीप जलाते रहे। और इसके लिए आप टेस्ट सीरीज में ज़रूर जुड़े, क्योंकि अगर झारखंड में PGT निकालना है सर तो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है ऑब्जेक्टिव टेस्ट।
अगर सब्जेक्टिव तो बहुत लोग पढ़ते हैं, जब उसी से ऑब्जेक्टिव सवाल आ जाते हैं तो मन घबरा जाता है, क्वेश्चन का आंसर नहीं कर पाते, लगता है ये आंसर होगा, हो, होता कोई और है। तो जब तक आप टेस्ट नहीं देंगे अपने आप को टेस्ट नहीं करेंगे। तो सबसे पहले आप टेस्ट दीजिए ताकि अपने आप को टेस्ट कर सकें कि आप कितने पानी में हैं और कितनी तैयारी और करने की ज़रूरत है। स्ट्रेटजी क्या है, एक प्लान बनाइए, स्ट्रेटजी बनाइए कि कौन सा टॉपिक मेरा अच्छा है। अगर हम लोग बात करें ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर की, हम लोग बात करें इंडस्ट्रियल रिलेशन की, तो पता चले इंडस्ट्रियल रिलेशन का पोर्शन मेरा अच्छा है, ऑर्गेनाइजेशनल थ्योरी का पोर्शन मेरा अच्छा है, बट कॉस्ट का मेरा पोर्शन ख़राब है। इसका मतलब है जब आप स्ट्रेटजी बनाएंगे तो आपको कॉस्ट के ऊपर ज़्यादा फोकस करना पड़ेगा। टैक्स का पोर्शन ख़राब है तो जब आप स्ट्रेटजी बनाएंगे तो आपको टैक्स के टैक्स के ऊपर ज़्यादा फोकस करना पड़ेगा। तो जब तक आपके पास कोई स्ट्रेटजी नहीं होती, कोई प्लान नहीं होता है, आप सक्सेस नहीं करेंगे। सफलता के लिए प्लान का ज़रूरी है। अगर प्लान नहीं है, लक्ष्य निर्धारित नहीं है, नियोजन नहीं है, तो हम लोग बिजनेसमैन हैं, हम लोग बिजनेस पढ़े हैं, कॉमर्स के स्टूडेंट, हम लोगों को मालूम है कि बिना प्लान का एक व्यक्ति ठीक उसी प्रकार से काम करता है जैसे एक व्यक्ति नाव लेके समुद्र में चला गया और उसको पता नहीं क्या करना है, कहाँ जाना है। मतलब value goalless person, goalless, उसका कोई गोल नहीं है, कोई ऑब्जेक्टिव नहीं है, तो वो सफल नहीं होंगे, वो झेल रहे हैं। तो इसलिए झेलिए नहीं, जी जान लगा के लग जाइए कि अगर सीट है उसमें मेरा एक सीट रिजर्व हो जाए, इस प्लान के साथ लग जाइए। तो बस मैं ये आप, बस मैं ये आपको बताना चाहता था कि हमारे यहाँ ऑनलाइन टेस्ट फैसिलिटी स्टार्ट हो गई है। अगर आप जुड़ना चाहते हैं तो जुड़ सकते हैं। हर हमारे यहाँ टेस्ट का कोई पैकेज नहीं है, बहुत लोग पैकेज बना के बेच रहे हैं, हमारे यहाँ कोई पैकेज नहीं। आप जब टेस्ट देना चाहते हैं तब दीजिए। एक टेस्ट का जो फ़ी है वो आपके पास वहाँ रहेगा, सिर्फ मिनिमम वन मिनिमम फ़ी, वो भी सारे झारखंड में सबसे कम फ़ी मेरा रहेगा टेस्ट का, और सारे झारखंड में कोर्सेज़ के भी सबसे कम फ़ी रहेंगे। हमारे यहाँ प्रयास है हर लोग पढ़े और हर लोग आएँ, क्योंकि कंपटीशन जितना ज़्यादा बढ़ेगा उतना ही मज़ा आएगा पढ़ने में, और उतने ही क्वालिफाइड लोग आगे बढ़ेंगे। जो शिक्षित है, जो जानकार है, जो जिनको पास नॉलेज है, जो मेहनत करना चाहते हैं, वो आगे बढ़े, ऐसी मेरी कामना है। Thank you.